तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग sabqa और लाहका पहचानने का एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक समझने वाले हैं, जानने वाले हैं। मतलब ट्रिक क्या समझिए कि टोटल मैं sabqa और लाहका आप लोगों को बता देने वाली हूँ। इसके बाद से इस एक वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को sabqa और लाहका पहचानने में एक परसेंट भी दिक्कत और परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि आप लोगों के एग्ज़ाम में sabqa और लाहका से तीन नहीं तो चार क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है और इसीलिए मैं नहीं चाहती कि आप लोगों के हाथ से यूं ही तीन चार नंबर छूट जाए, इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए ये दोनों टॉपिक पढ़ा रही हूँ। एकदम ज़बरदस्त ट्रिक बताऊँगी। बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि sabqa और लाहका कैसे पहचानें, तो आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए। अब मैं लेकर आ गई हूँ sabqa और लाहका को पहचानने का तरीका। मतलब कि आप देख सकते हैं, इसके पहले भी मैं sabqa और लाहका पढ़ाई हूँ, लेकिन sabqa और लाहका पहचानने का तरीका नहीं बताई हूँ अभी तक। ये फर्स्ट वीडियो है और पहली बार इस Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म से sabqa और लाहका पहचानने का मैं तरीका बता रही हूँ। अब आप लोगों को टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, धमाकेदार धुआंधार वीडियो होने वाला है। अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। वैसे यहाँ पर एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देना चाह रही हूँ कि sabqa किसे कहते हैं और लाहका किसे कहते हैं, क्योंकि पता रहेगा तभी तो ट्रिक समझ में आएगा ना। sabqa को इंग्लिश में कहा जाता है prefix. क्या कहते हैं? prefix. और हिंदी में कहा जाता है upsarg, यानी कि वैसा हर्फ यानी कि अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के शुरुआत में जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल दे और एक नया शब्द बन जाए, उसको कहते हैं क्या? sabqa। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, लाइक होता है, ठीक है। इंग्लिश में सबसे पहले आप लोगों को समझा रही हूँ। लाइक, लाइक ये एक वर्ड है, ठीक है। इसके आगे अगर मैं लगा दूँ डिस, डिस लगा दूँ तो ये जो डिस लग गया है ना, डिस लगने की वजह से एक नया शब्द बन गया डिसलाइक। लाइक का मतलब पहले था पसंद करना, लेकिन अब लाइक के आगे डिस लग गया तो ये क्या हो गया? डिसलाइक, यानी कि नापसंद, नापसंद करना। तो टोटल मीनिंग भी यानी कि अर्थ बदल गया और एक नया वर्ड बन गया डिसलाइक। तो ये जो शुरुआत में ये तीन अक्षर का समूह लगा है ना ना डी आई एस, ये तीन अक्षरों के समूह को यानी कि इस अक्षरों के समूह को क्या कहेंगे? prefix. इंग्लिश में क्या कहेंगे? prefix. हिंदी में क्या कहेंगे? upsarg. और इसी को उर्दू में कहा जाता है sabqa, यानी कि वैसा हर्फ, उर्दू में वैसा हर्फ या हर्फ का समूह जो किसी लफ्ज़ के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल दे और एक नया शब्द बन जाए। अब इसको उर्दू में एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। जैसे कि ले लेते हैं हम लोग खुश, ठीक है, ये हो गया खुश। खुश का मतलब खुश मतलब हैप्पी, ठीक है, आप लोग खुश हैं यानी कि हैप्पी हैं, प्रसन्न हैं। लेकिन खुश के आगे अगर हम लोग ये दो अक्षर का समूह लगा दें, नून और अलिफ, नून में अलिफ जुड़कर ना, ना लगा दे, खुश के आगे ना लगा दे तो क्या हो जाएगा? ना खुश। जैसे ही खुश के आगे यानी कि स्टार्टिंग में हम लोग ना लगा दिए तो ये एक नया शब्द बन गया ना खुश, और अर्थ भी बदल गया यानी कि मतलब भी बदल गया। ना खुश का मतलब जो खुश नहीं हो, ठीक है, मतलब जो हैप्पी नहीं हो, प्रसन्न नहीं हो, उसको कहते हैं नाखुश, ठीक है। तो पहले था खुश और शुरुआत में ना लग जाने की वजह से मीनिंग बदल गया, नाखुश हो गया और एक नया शब्द बन गया, एक नया लफ्ज़ बन गया नाखुश। तो इस ना को क्या कहेंगे? ये जो स्टार्टिंग में ना लगा है इसको कहेंगे sabqa, और हिंदी में क्या कहते हैं? upsarg, और इंग्लिश में कहते हैं क्या? prefix. इसी को तो कहा जाता है sabqa, जो स्टार्टिंग में जुड़कर एक नया लफ्ज़ बना ले और अर्थ भी बदल जाए, मीनिंग भी बदल जाए, उसको कहते हैं sabqa. तो इसमें ना हो गया sabqa, और बस इसी का उल्टा कर दीजिए लाहका। लाहका को किस तरह से लिखा जाता है मैं बता दे रही हूँ यहाँ पर लिख कर, ज़रा मैं इसको मिटा दूँ, एक मिनट रुक जाए आप लोग, इसको मैं मिटा देती हूँ और इसको मिटा देती हूँ। लाहका भी इसी के साथ मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। जस्ट sabqa का उल्टा कर देंगे ना तो लाहका होगा। लाहका इस तरह से लिखा जाता है। लाहका मतलब ला से लाहका, ला से लास्ट। देखिए पहचान मतलब याद रखने का भी ट्रिक है। sabqa, स से sabqa और स से शुरू, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी अक्षर के शुरू में जुड़कर, स से sabqa और स से शुरू, यानी कि किसी लफ्ज़ के शुरू में जुड़कर अर्थ बदल दे, एक नया शब्द बना ले, उसको कहते हैं sabqa. और देखिए लाहका बस इसी का उल्टा कर दीजिए, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी लफ्ज़ के लास्ट में जाकर जुड़ जाए, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि किसी लफ्ज़ के लास्ट में जुड़कर अर्थ बदल दे और एक नया शब्द बनाने, एक नया लफ्ज़ बना ले, उस तरह के हर्फ को या फिर हर्फ, हर्फ के समूह को कहते हैं लाहका। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं आप लोगों को समझाती हूँ। अगर मैं यहाँ पर एक लफ्ज़ लिखूँ ईद, ठीक है, ईद तो आप लोग जानते हैं, ईद हम लोगों का त्यौहार है, ठीक है। तो ये मैं ईद लिख दी, आप लोग ज़रा जूम कर लीजिएगा, दिखाई नहीं दे रहा होगा तो। तो ये एक लफ्ज़ है ईद। अब इसी लफ्ज़ के लास्ट में, ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि इसी लफ्ज़ के लास्ट में अगर मैं गाह लगा दूं, ये हो गया गाह, और ज़रा मैं अच्छा से लिख दूं, ये हो गया गाह। तो ईद के लास्ट में क्या आ गया? गाह। पहले था ईद, लास्ट में क्या जुड़ गया? गाह, यानी कि ईदगाह, जहाँ पर ईद की नमाज़ पढ़ी जाती है, यानी कि अर्थ भी बदल गया। पहले ईद था, लास्ट में गाह जुड़ जाने की वजह से अर्थ बदल गया, ईदगाह हो गया, यानी कि ईद की नमाज़ पढ़ने वाली जगह, ठीक है, ईदगाह। और एक नया शब्द भी बन गया, एक नया लफ्ज़ बन गया ईदगाह।
तो जो ये लास्ट में हर्फ का समूह, देखिए इसमें गाफ है, अलिफ है और हे है, तीन हर्फ का ये समूह है, ग्रुप है। तीन हर्फ के ग्रुप लग जाने की वजह से ये एक नया शब्द बन गया और अर्थ भी बदल गया। तो ये लास्ट में लगा है, इसीलिए इस तरह के हर्फ के समूह को क्या कहेंगे, लाहका, जो कि लास्ट में जुड़ जाए। ठीक है, पहले था, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। पहले मान लीजिए है मदद, ठीक है, और मदद के लास्ट में लगा दिए गार, तो पहले मदद था हेल्प, लेकिन इसके लास्ट में क्या कर दिए, गार, गार लगा दिए, तो मददगार हो गया। तो गार क्या हो जाएगा, लाहका हो जाएगा, जो कि मदद के लास्ट में जुड़ा हुआ है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कि लाहका किसे कहते हैं। लाहका को हिंदी में क्या कहते हैं, प्रत्यय, और इंग्लिश में कहते हैं सफिक्स। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि sabqa और लाहका की पहचान कैसे करें, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट होते हैं सभी के सभी स्टूडेंट यहीं पर आकर कंफ्यूज हो जाते हैं कि sabqa कौन है, लाहका कौन है, किस लफ्ज़ में कौन सा sabqa है, किस लफ्ज़ में कौन सा लाहका है, कैसे करें sabqa की पहचान। तो बहुत ज़्यादा आसान है एकदम, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। sabqa को पहचानने का ट्रिक का टोटल का टोटल मैं sabqa ही यहाँ पर लिख दी हूँ। समझिए कि जितना भी sabqa होता है ना, सारा का सारा मैं इतना लंबा चौड़ा आप लोगों को लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ये सब क्या है, sabqa. इसके अलावा आप लोगों के एग्जाम में और कहीं से भी नहीं पूछेगा, जो भी पूछेगा यहीं से पूछेगा, क्योंकि जितना भी sabqa होता है सारा का सारा मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। अगर आगे चलकर आप किसी कॉम्पिटिटिव या फिर एंट्रेंस एग्जाम की भी तैयारी करते हैं ना, आगे चलकर बड़े लेवल की एग्जाम की तैयारी करते हैं, तो भी ये ट्रिक वहाँ पर काम आने वाला है। बहुत ही ज़बरदस्त है, जितना भी sabqa है मैं लिख दी हूँ। चलिए अब फटाफट समझ लेते हैं टोटल sabqa। ये सब sabqa है, लाहका भी मैं बताऊँगी बोर्ड मिटाने के बाद। सबसे पहले हम लोग sabqa समझ लेते हैं। ये सब क्या है, sabqa. जैसे कि देखिए बर, बर क्या है, ये एक sabqa है, मतलब बर किसी भी लफ्ज़ के शुरुआत में जुड़कर उसका अर्थ बदल देगा और एक नया लफ्ज़ बना लेगा। जैसे कि पहले आमद था, पहले आमद था और स्टार्टिंग में क्या लग गया, बर, तो बरामद हो गया। सुने होंगे आप लोग बरामद, तो बरामद एक नया लफ्ज़ बन गया। तो बर क्या है, sabqa है। अक्स था, स्टार्टिंग में क्या लग गया, बर लग गया, बरक्स। खिलाफ था, स्टार्टिंग में बर लग गया, बरखिलाफ, तो बरामद, बरक्स, बरखिलाफ, ये सब में क्या है, sabqa. इन सभी लफ्ज़ में sabqa क्या है, बर, तो बर क्या हो गया, sabqa हो गया। अब क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में दो तरीके से पूछा जाता है। एक तो क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज में से sabqa कौन है, ठीक है, ऑप्शन में चार ऑप्शन दिया रहेगा, और नहीं तो एक कोई लफ्ज़ उठा लेगा, ठीक है, और उस लफ्ज़ को उठा लेने के बाद उसी लफ्ज़ में से पूछेगा इस लफ्ज़ में sabqa कौन है, या फिर इस लफ्ज़ में लाहका कौन है, या फिर मंदरजा ज़ैल अल्फाज में से लाहका कौन है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछने का जो तरीका है ना वो अलग-अलग हो सकता है, लेकिन sabqa और लाहका अगर आप लोग जानते रहेंगे तो यूँ चुटकियों में आंसर बता सकते हैं, ठीक है। तो बर एक sabqa है, ठीक है। अन, अब जिस भी लफ्ज़ के स्टार्टिंग में, शुरुआत में बर दिखाई दे, जैसे कि बरामद, बरक्स, बरखिलाफ, जिस भी लफ्ज़ के स्टार्टिंग में बर दिखाई दे समझिए कि उस लफ्ज़ में sabqa kya hai, बर है। ठीक है, अब देखिए अन, अन भी क्या है, sabqa है। जान था पहले, स्टार्टिंग में अन लग गया तो अनजान हो गया। पढ़ता है, स्टार्टिंग में अन लग गया तो अनपढ़ हो गया। अनमोल, अनहोनी, तो इन सभी लफ्ज़ में अन क्या है, sabqa है, क्योंकि इन सभी लफ्ज़ के आगे अन लगा हुआ है तो अन एक sabqa है। जिस भी लफ्ज़ के स्टार्टिंग में अन दिखाई दे sabqa. ठीक है, बद, बद भी एक sabqa है। बदतमीज़, आप लोग सुने होंगे ना, बदतमीज़, बड़ा बदतमीज़ है ये। ठीक है, तो बदतमीज़ कैसे बना है, पहले तमीज़ था और स्टार्टिंग में बद लगा दिया गया है, बद एक sabqa है तो बद लगकर बदतमीज़ बन गया है। ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बदमिजाज, बदसलूक, बदबू, ठीक है, तो ये सब क्या है, इन सभी लफ्ज़ों में sabqa बद है। उसी तरह बा, बा भी sabqa है। अदब के आगे बा लग गया तो बा अदब, बा कमाल, बाकायदा, बाज़ाब्ता, आप लोग सुने होंगे। बे भी क्या है, sabqa है। ये जितना भी sabqa है आप लोग याद कर ले, एक बार ध्यान से देख ले। बर, अन, बद, बा और ये बे, बे भी क्या है, एक sabqa है। जैसे कि ख्याल के आगे बे लग गया तो बेख्याल, बेगर्ज, बेखबर, बेवफा, सुने होंगे आप लोग, बेवफा भी सुने होंगे, बेखबर भी सुने होंगे, बेगर्ज भी सुने होंगे, बेख्याल भी सुने होंगे। तो ये जितने भी लफ्ज़ हैं ये सब क्या है, इन सब में sabqa मिला हुआ है, तब ये लफ्ज़ तैयार हुआ है। ठीक है, तो बे क्या हो गया, sabqa हो गया। अहल, आप लोग सुने होंगे अहल वतन, ठीक है, अहल वतन का मतलब क्या है, देशवासी। ठीक है, अहल खाना, अहल ज़ुबान, तो अहल क्या है, ये sabqa है। पेश, पेश भी sabqa है। कैसे पेश लगता है, खिदमत के आगे अगर पेश लग गया तो पेश खिदमत, कश के आगे पेश लग गया तो पेश कस, पेशकस, पेश खिदमत, पेशकस, पेशवा, आप लोग सुने होंगे। उसी तरह सर है, सर भी क्या है, एक sabqa है। हद के आगे सर लग गया तो सरहद, सरपरस्त, सर, सरदार, सरगोशी, सरफराज, तो इन सभी लफ्ज़ में sabqa सर है। ठीक है, गैर, गैर मौजूदगी, गैर मज़हब, गैर हाजिर, तो इन सभी लफ्ज़ के आगे क्या लगा है, गैर, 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 तो गैर क्या हो जाएगा, ये गैर sabqa कहलाएगा। ठीक है, पर, पर नहीं पुर, यहाँ पर पुर, पे के ऊपर पेश रहेगा। ठीक है, पुरनूर, पुरखेज़, पुरमानी, यानी कि ये पुर क्या है, sabqa है। तंग, तंग दिल, आप लोग सुने होंगे ना, तंग दिल, तंग नज़र। अब यहाँ पर देखिए, खुश हैं, खुश मिजाज, खुश अखलाक, खुशबू, खुश किस्मत, खुश नसीब, आप लोग सुने होंगे ना। तो इस सभी, इन सभी लफ्ज़ों में खुश क्या है? sabqa है। मिजाज के आगे खुश लगा है, अखलाक के आगे खुश लगा है, बू के आगे खुश लगा दीजिए खुशबू हो जाएगा। तो इन सभी लफ्ज़ों में क्या है? खुश sabqa है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। एक sabqa होता है खुद, जैसे कि खुदनुमा, खुददार, खुद बयानी, खुद पसंदी, तो इन सब में क्या है? खुद एक sabqa है। ज़ेर, ज़ेर साया, ज़ेर हुकूमत, ज़ेर कदम, तो ज़ेर भी क्या है? एक sabqa है। खुश, खुद, ज़ेर हो गया। उसके बाद से है साहब, याद रखना है साहब भी क्या है? एक sabqa है। जैसे कि साहब दौलत, साहब कमाल, साहब इकबाल, साहब अक़ल, साहब अक्ल फ़हम बोला जाता है ना, तो साहब क्या है? sabqa. ला भी sabqa है, जैसे कि लापरवाही, लाजवाब, लाचार, लाहासिल, लावारिस, लाशऊर, ठीक है, ला sabqa, याद रखना है। ये सारा का सारा sabqa मैं बता रही हूँ ना। जितना भी sabqa होता है ना, जितना भी sabqa, यानी कि वैसे हर्फ जो किसी लफ्ज़ के स्टार्टिंग में जुड़कर अर्थ बदल लेते हैं, नया शब्द बना लेते हैं, उन सभी हर्फ और हर्फ के समूह को लिख दी हूँ मैं, इतना ही होता है sabqa, याद कर लीजिएगा। उसके बाद से ज़ी, ज़ी शऊर, ज़ी वक़ार, ज़ी शान, तो ज़ी क्या हो गया? sabqa हो गया। कम, कम बख्त, सुने होंगे बोलते हुए, बड़ा कम बख्त है ये, तो कम बख्त, कमज़ोर, कम सिन, कम अकल, ठीक है, इसमें कम हो गया sabqa। हम, हम भी क्या है? sabqa ही है। जैसे कि हम सफ़र, सफ़र के आगे हम लग गया, राह के आगे हम लग गया तो हम राह, हम वतन, हम नवा, ठीक है, तो हम हो गया sabqa। यक भी sabqa है, जैसे कि यकसा सुने होंगे, यकजहती, आलमी यकजहती, ठीक है, यक रंग सुने होंगे आप लोग, तो यक हो गया sabqa। नौ भी क्या है? एक sabqa है। नौजवान, नौ निहाल, नौ बहार, नौ खेज़। नीम भी क्या है? sabqa ही है। नीम का मतलब होता है आधा, ठीक है, जैसे कि नीम गरम यानी कि आधा गरम, ठीक है, नीम हकीम मतलब आधा हकीम, नीम जान यानी कि आधी जान, ठीक है, मैं बोलते बोलते नीम जान हो गया हूँ, सुने होंगे बहुत सारे लोग बोलते हैं, तो नीम जान का मतलब क्या? आधी जान हो गया हूँ, ठीक है। नीम रोज़, ठीक है, तो नीम गरम, नीम हकीम, नीम जान, नीम रोज़, इन सभी लफ्ज़ के आगे क्या लगा है? नीम, नीम क्या हो गया? sabqa। तो ये टोटल sabqa था, ये टोटल क्या था? sabqa, बस इसके अलावा और कोई sabqa नहीं होता है। जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछेगा यहीं से पूछेगा, मतलब या तो आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन जो रहेगा उस क्वेश्चन में स्टार्टिंग में जो sabqa रहेगा ना, इन्हीं sabqa में से रहेगा। तो ध्यान से ये जितने भी sabqa है इसको देख लीजिए और याद कर लीजिए, इसके अलावा और कहीं से भी नहीं रहेगा। आगे चलकर अगर आप किसी बड़े लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी यहाँ मतलब ये ट्रिक आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल साबित होने वाला है, ठीक है, आगे बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो I hope आप लोगों को sabqa समझ में आ गया और sabqa जितना भी होता है वो मैं आप लोगों को बता दी, समझ में आ गया होगा। चलिए अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और मुझे पता है कि आप लोग यही सोच रहे होंगे कि मैं sabqa तो बता दी लेकिन लाहका क्यों नहीं बताई। देखिए आप लोग टेंशन फ्री रहिए, मैं लाहका भी बता दूंगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि जिस तरह sabqa टोटल मैं बता दी, टोटल का टोटल sabqa मैं बता दी, इसके अलावा और दूसरा पूछेगा भी नहीं, ठीक है। तो जिस तरह sabqa बता दी उसी तरह मैं आप लोगों को लाहका बता दूं। अगर आप लोग चाहते हैं तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं कि हाँ इसका नेक्स्ट वीडियो आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। लाहका पर वीडियो आप लोगों को चाहिए कि नहीं, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। और आप लोग के कमेंट के बेस्ट पर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी, लाहका टोटल का टोटल लाहका मैं आप लोगों को बता दूंगी, ठीक है। तो कमेंट में ज़रूर बताएं और प्लस इस वीडियो को आप लोग लाइक करें, शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सके दूसरों तक वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करें, दबा कर शेयर करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और हम आप लोगों के लिए और ज़बरदस्त कंटेंट बनाकर अपलोड करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूं। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।